नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डौक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि ओलाहेर आदी शैंपू का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है, ओलाहेर एदी शैंपू को कैसे लगाना चाहिए और ओलाहेर एदी शैंपू की वज़र से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि ओलाहेर एदी शैंपू को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए ओलाहेर एदी शैंपू एक antifundal दवा है ओला हेर एदी शैंपू का उप्योग सिर्की तवचा में डैंडरफ को ठीक करने के लिए और डैंडरफ को होने से रोकने के लिए ओला हेर एदी शैंपू का उप्योग किया जाता है डैंड्रफ की समस्या होने पर सिर्की तवचा से सफेद रंग की सूखी पपड़ी उतरने लगती है और डैंड्रफ की वज़ा से बाल कमजोर होकर गिरने लगते हैं इसके अलावा सेबोरिक डर्मेटाइटिस होने पर भी ओलाहेर एदी शैंपू का उपयोग किया जाता है सेबोरिक डर्मेटाइटिस डैंड्रफ का ही एक गंभी रूप है सेबोरिक दर्मेटाइटिस होने पर वचा से सफेद रंग की सूखी पप्री बहुत ज्यादा गंभी रूप से गिरने लगती है अब हम डिसकस करेंगे की ओला हैर एदी शैंपू को कैसे लगाना रेक्मेंडेड होता है ओला हैर एदी शैंपू को लगाने से पहले आपको अपने बालों और सिर्की तवचा को पानी से अच्छी तरह से भिगो लेना चाहिए उसके बाद थोड़ी सी मात्रा में ओला हैर एदी शैंपू को लेकर सिर्की तवचा में अच्छी तरह से लगाना चाहिए और हलके हाथ से मसाज करनी चाहिए और ओलाहेर एदी शैंपू के जाग बनने के बाद ओलाहेर एदी शैंपू को 3 मिनट से लेकर 5 मिनट तक सिर में लगा कर छोड़ देना चाहिए और उसके बाद ओलाहेर एदी शैंपू को पानी की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहि ओलाहेर एदी शैंपू को बंद करने के बाद डैंड्रफ की समस्या दोबारा हो सकती है। और यदि किसी व्यक्ति को डांड्रफ की समस्या बहुत ज्यादा गंभीर है। तो ऐसे व्यक्तियों को डॉक्टर ओलाहेर एदी शैंपू को सब्ता में एक बार भी लगाने की सला दे सकते हैं। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में ओलाहेर एदी शैंपू की वज़़ से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में ओलाहेर एदी शैंपू की वज़े से कुछ side effects हो सकते हैं. जैसे बालों में सुखापन होना, बालों का पतला होना, बालों की चमक कम होना या बालों का रंग फीका पढ़ना, बालों का गिरना, वचा में जलन, खुजली और लालपन आदी side effects ओलाहेर एदी शैंपू की वज़े से हो सकते हैं. ये side effects सभी व्यक्तियों में नहीं होते हैं. केवल कुछ पसेंट व्यक्तियों में ही ये side effects ओलाहेर एदी शैंपू की वज़े से नोटिस किये गए हैं. यदि किसी व्यक्ति को ओलाहेर एदी शैंपू को लगाने के बाद सिर में बहुत ज्यादा जलन, खुजली, तवचा क के हो सकते हैं. अब हम discuss करेंगे कि ओलाहेर एदी शैंपू को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. यदि आपके सिर में कोई चोट लगी हुई है या आपके सिर में कोई घाव है, तो आपको ओलाहेर एदी शैंपू को नहीं लगाना चाहिए. और ओलाहेर एदी शैंपू को केवल सिर की तवचा पर ही लगाना recommended है. बारह साल से कम उम्र के बच्चों के लिए ओलाहेर एदी शैंपू को लगाना recommended नहीं है. ओलाहेर एदी शैंपू को आँख, नाक और मुव के किनारों के पास लगाना recommended नहीं होता है. यदि गलती से ओलाहेर एदी शैंपू आखनाक या मूँ में चला जाता है तो आपको ओला हैर एदी शैंपू को तुरंथ ही पानी की मदद से धो लेना चाहिए बालों में ज्यादा केमिकल से भरपूर हैर कलर का इस्तमाल करने की वज़े से भी डैंडरफ की समस्या हो सकती है इसलिए ज्यादा केमिकल से युक्त हैर कलर का उपयोग न करें बालों में बहुत ज्यादा तेल लगाने की वज़े से और बालों की नियमित रूप से सफाई न करने की वज़े से सिर में डैंडरफ होने का जोखिम अधिक हो जाता है इसलिए आपको बालों की नियमित रूप से सफाई करनी चाहिए। वैसे ओलाहेर एदी शैंपू प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुँचाता है। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी ओलाहेर एदी शैंपू को लगाने की सलाह दे सकता है। अगर किसी व्यक्थी को ओलाहेर एदी शैंपू या इसके किसी भी इंड्रिडेंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को ओला हैर एदी शैंपू को नहीं लगाना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में